नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मॉर्निंग में एक सेवेंथ क्लास का स्टूडेंट आकर मुझे JCERT Class 7 का डालिया इंग्लिश टेक्स्ट बुक देकर जाता है, जिसमें वह एक पोएम को एक्सप्लेन करने के लिए बोलता है। दोस्तों, आज हम इस बुक से एक ऐसे पोएम के बारे में बात करेंगे जो काफ़ी मोटिवेटिंग और इंस्पायरिंग है, जो हमें हमेशा आगे बढ़ने को प्रेरणा देती है। मैं भी जब इसे पहली बार पढ़ा था तो काफ़ी मोटिवेटेड हुआ था। आप भी जब इस पोएम को पूरा अच्छी तरह से समझ लोगे तो आप भी काफ़ी इंस्पायर और मोटिवेटेड होगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों इस पोएम को शुरू करते हैं। दोस्तों, पोएम का नाम है Where the Mind is without Fear, मतलब जहां हमारे दिमाग में किसी प्रकार का भय ना हो। यह पोएम दोस्तों great Indian poet Rabindranath Tagore द्वारा लिखी गई है और इनका जन्म यानी आज ही के दिन सेवेंथ मई 1861 को कलकत्ता में हुआ था। ठीक है, जिन्होंने literature, drama, song, novel, poem, painting कई चीज़ों में महारत हासिल की थी। इनके माता का नाम शारदा देवी और पिता का नाम देवेंद्र नाथ टैगोर। इनका पिता ब्रह्म समाज के वरिष्ठ नेता थे। इनके बारे में कुछ दिया गया बुक में हम देख सकते हैं दोस्तों, क्या लिखा गया है दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं क्या दिया गया है अबाउट the author. ठीक है, उनके बारे में तो पढ़ते हैं दोस्तों क्या दिया गया है। Rabindranath Tagore founded Shanti Niketan in Bolpur, West Bengal, which promoted ancient method of teaching. Rabindranath Tagore ने बोलपुर पश्चिम बंगाल में शांति निकेतन की स्थापना की, जिसने प्राचीन शिक्षण पद्धतियों को बढ़ावा दिया। ठीक है, आगे क्या है, Kabuliwala, postmaster are his famous work. ठीक है, काबुलीवाला, पोस्टमास्टर, गोरा उनकी कुछ प्रसिद्ध रचनाएं हैं। ठीक है, he won the Nobel Prize for literature in 1913 for his collection of poems Gitanjali. ठीक है, जिन्होंने गीतांजलि की कविताओं के संग्रह के लिए 1913 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार जीता। इनका जन्म तो हमने जाना कब, सेवेंथ मई 1861 को हुआ था और इनका डेथ अगस्त सेवेंथ अगस्त 1941 को हुआ था। ठीक है, इनका देहांत कब हुआ था, सेवन अगस्त 1941 को। ठीक है, आगे देख लेते क्या दिया हुआ है। इस पोएम को पढ़ने के बाद दोस्तों आप काफ़ी अपने आप को मोटिवेटेड महसूस करोगे, इंस्पायर महसूस करोगे और अपने आप में एक सकारात्मक ऊर्जा फील करोगे। ठीक है, एक पॉजिटिव एनर्जी फील करोगे।
आगे क्या लिखा है दोस्तों देख सकते हैं, बिफोर यू रीड, ठीक है। India is our country and we all love our country, ठीक है। भारत हमारा देश है और हम सभी अपने देश से प्यार करते हैं। The poem has been composed by Rabindranath Tagore before India got freedom from the British rule. Bharat का अंग्रेजी शासन से आज़ादी से पहले Rabindranath Tagore द्वारा यह पोएम 19वीं शताब्दी में लिखा गया था, जो कि बांग्ला भाषा में 1910 में गीतांजलि में प्रकाशित हुआ था दोस्तों। दो साल बाद यानी 1912 में इसका इंग्लिश एडिशन आता है। यह पोएम इंग्लिश वर्जन गीतांजलि में पोएम 35 के रूप में आता है दोस्तों, ठीक है। Rabindranath Tagore को इस गीतांजलि लिटरेचर यानी साहित्य के लिए नोबेल प्राइज़ कब मिला था? 1913 में मिला था। वे पहले एशियाई थे जिन्हें यह नोबेल पुरस्कार मिला। 1917 में कलकत्ता अधिवेशन में इस कविता को इंडियन प्रेयर यानी प्रार्थना के रूप में पढ़ा गया था, ठीक है। यूएस प्रेसिडेंट बराक ओबामा जब भारत आए थे तो इन उन्होंने भी इस पोएम की कुछ पंक्तियां पढ़ी थी, ठीक है। आगे क्या लिखा है दोस्तों देख सकते हैं, read the poem to find out what else he prays for, मतलब और कवि किन किन चीज़ों के लिए प्रार्थना करते हैं जानने के लिए इस कविता को पढ़ें, ठीक है। चलिए दोस्तों कविता को शुरू करते हैं। दोस्तों यह स्वतंत्र भारत का प्रार्थना कवि ईश्वर से करते हैं कि स्वतंत्र भारत कैसा हो, ठीक है, उसके लिए वो ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। पहला लाइन आप देख सकते हैं क्या लिखा गया है, where the mind is without fear and the head is held high, ठीक है, मतलब भारत ऐसा होगा जहां किसी के मस्तिष्क में भय ना हो, यानी स्वतंत्र हो, किसी का गुलाम ना हो, और जहां सभी गर्व के साथ अपना सर ऊंचा रहे, ठीक है, और जहां सभी का गर्व के साथ क्या रहे, अपना सर ऊंचा रहे, and the head is held high, उसी का मतलब है, ठीक है। आगे क्या लिखा है दोस्तों, where knowledge is free, where knowledge is free मतलब क्या है दोस्तों, जहां ज्ञान सभी को प्राप्त हो, बिना कास्ट यानी जात पात, रिलीजन यानी धर्म, रंग यानी काला गोरा या अमीर गरीबी देखकर, यानी हर किसी को, जो स्वतंत्र भारत हो वहाँ हर किसी को समान शिक्षा का अवसर मिले, कवि इस लाइन में ये कहते हैं, ठीक है। आगे क्या लिखा है, where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls, ठीक है। यहाँ कुछ कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में पहले हम लोग जान लेते हैं, ठीक है।
क्या दिया गया? नैरो डोमेस्टिक वाल, यानी संकीर्ण, डोमेस्टिक मतलब हो गया घरेलू और वाल मतलब हो गया दीवार, ठीक है। ब्रोकन अप इनटू फ्रेगमेंट्स यानी छोटे-छोटे टुकड़ों में, ठीक है। तो ये जो लाइन है, इस पूरे लाइन में कवि का क्या तात्पर्य है कहने का, ठीक है, उसको हम लोग जान लेते हैं, ठीक है। मतलब जहाँ पर दुनिया टुकड़ों में ना बटी हो, ये कवि जो है पूरी दुनिया को जोड़ने की बात करते हैं इसमें, और वो क्या कहते हैं, जहाँ पर दुनिया टुकड़ों में ना बटी हो संकीर्ण दीवारों से। तो आखिर संकीर्ण दीवारों से तात्पर्य क्या है कवि का? यानी वो कहना चाहते हैं कि छोटी-छोटी जो हमारी नकारात्मकता विचारधारा है उसको दूर करके हमें एक साथ जुड़कर रहने की बात कर रहे हैं वो, ठीक है। जैसे, अ, कास्ट के आधार पर, रिलीजन के आधार पर, कलर के आधार पर, अमीर गरीबी के आधार पर दुनिया आपस में बटी ना हो, ठीक है। यानी कवि कहते हैं जहाँ पर दुनिया टुकड़ों में ना बटी हो संकीर्ण दीवारों से, ठीक है। आगे देख सकते हैं दोस्तों क्या लिखा गया है, where words come out from the depth of truth, ठीक है। डेप्थ ऑफ ट्रूथ, डेप्थ मतलब हो गया गहरा और ट्रूथ मतलब हो गया सच्चाई, ठीक है। तो कवि यहाँ क्या कहना चाह रहे हैं, जो समाज बनी हो वो ऐसी हो जहाँ सच बिना डरे बोल सके अंदर सच्चाई की गहराई से, ठीक है। जो समाज हो वो क्या सच जो है बिना डरे बोल सके अंदर की गहराई से, ठीक है। आगे लाइन में क्या कह रहे हैं कवि, where tireless striving stretches its arms towards perfection, ठीक है। यानी कवि क्या कहना चाहते हैं उसको समझने से पहले हम लोग समझ लेते हैं। टायरलेस का मतलब क्या होता है, सबसे पहले जान लीजिए कि ना थकने वाला, ठीक है, ना थकने वाला यानी अत्यधिक परिश्रमी। स्ट्राइविंग मतलब दोस्तों प्रयास, ठीक है। Stretches its arms towards perfection यानी अपने भुजाओं को पूर्णता की ओर ले जाना। तो कवि इस पूरे लाइन में कहना क्या चाहते हैं, वो कहना चाहते हैं कि जहां लोग बिना थके अपने देश की प्रगति में हाथ बढ़ाएं, ठीक है। आगे क्या लिखा गया लाइन में हम देख सकते हैं, where the clear stream of reason has not lost its way into dreary desert sand of dead habit, ठीक है। तो पहले कुछ मीनिंग्स है उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। क्लियर स्ट्रीम का मतलब हो गया साफ नदी। रीजन, रीजन का तात्पर्य यहाँ लॉजिक से है यानी तर्क से है, ठीक है। Has not lost its way into dreary desert, dreary desert का मतलब हो गया सुनसान रेगिस्तान, ठीक है। और डेड हैबिट का मतलब हो गया बुरी आदत। तो कवि आखिर इसमें क्या कहना चाहते हैं, ठीक है, उसको हम लोग जान लेते हैं। जहां साफ नदी ने लॉजिक से यानी तर्क से अपना रास्ता नहीं खोया सुनसान रेगिस्तान की बुरी आदतों से। मतलब कवि यह कहना चाह रहे हैं, सुन लीजिए, कि स्वतंत्र भारत के लोग बुरी आदत, यानी क्या बुरी आदत, अंधविश्वास, रूढ़िवादी विचारधारा, जैसे बिल्ली का रास्ता काटने पर रुक जाना, लड़कियों को शिक्षित ना बनाना, किसी वृद्ध को डायन बताकर उसे प्रताड़ित करना आदि, इन सब में विश्वास ना कर लोग लॉजिक से काम ले, तर्क से काम ले, ठीक है, वो कहना चाहते हैं कवि, ठीक है। आगे के पंक्ति में देख सकते हैं दोस्तों क्या लिखा गया है, Where the mind is led forward by thee into ever widening thought and action. ठीक है, यहाँ दी से तात्पर्य दोस्तों गॉड से है, किससे है, गॉड से, ईश्वर से है, ठीक है। इसमें कवि क्या कहना चाह रहे हैं इस लाइन में, जहाँ पे आप यानी भगवान को कह रहे हैं, जहाँ पे आप लोगों के मन को आगे बढ़ाएं बुरी सोच विचारधारा को दूर करके, हमेशा बड़े सोच विचार के साथ, जिससे समाज का भला हो सके, जिससे क्या हो सके, समाज का भला हो सके। अंतिम प-, अंतिम जो लाइन है दोस्तों उसमें क्या दिया गया है देख लेते हैं। Into that heaven of freedom my father let my country awake. ठीक है, यहाँ कवि क्या कहना चाहते हैं, यहाँ पर पोएट जो है भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं कि आज़ादी के स्वर्ग में, ठीक है, हेवन ऑफ फ्रीडम यानी आज़ादी के स्वर्ग में, यहाँ पर कवि भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं कि आज़ादी के स्वर्ग में आप हमारे देश के लोगों को जगाओ अंधकार से प्रकाश की ओर। ठीक है, तो दोस्तों आशा करते हैं आज का यह पोएम पढ़कर आपको काफ़ी पॉजिटिव फील हो रहा। अगर आज का यह वीडियो आपको पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।